हेलो एवरीवन, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज इस वीडियो में हम ba program 5th semester का आपको जो सब्जेक्ट है history minor का, History of India 1700 से 1857, इसका Unit 4 का टॉपिक करेंगे। तो Unit 4 में आपको पढ़ना है social and religious reform movement, यानी कि सामाजिक तथा धार्मिक सुधार आंदोलन। 1700 से 1857 के दौरान हमारे भारत में जितने भी सुधार आंदोलन हुए, चाहे वो सामाजिक सुधार आंदोलन हो या धार्मिक सुधार आंदोलन हो, उन सभी आंदोलनों के बारे में इस यूनिट में आपको पढ़ना होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। बिफोर स्टार्टिंग, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको टाइम से मिलती रहे। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास भी शेयर करिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। तो आइए जानते हैं कुछ समाज सुधार आंदोलन जो कि हमारे देश में 19वीं शताब्दी में हुए, जो कि भारत में 19वीं शताब्दी में हुए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, 19वीं शताब्दी में भारत में बहुत सारे सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक सुधार आंदोलन हुए, क्योंकि उस टाइम पर बहुत बड़े स्तर पर, बहुत बड़े लेवल पर, बहुत बड़े स्तर पर सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था। तो इसी वजह से उन समस्याओं को दूर करने के लिए क्या किया गया, आंदोलनों की शुरुआत की गई। बहुत सारे सामाजिक तथा धार्मिक सुधार आंदोलन हुए समाज में तथा धर्म में सुधार लाने के लिए। इस समय देश पर अंग्रेज़ों का शासन था तथा भारतीय समाज अनेक रूढ़िवादी प्रथाओं तथा अंधविश्वासों से उलझा हुआ था। बहुत सारी ऐसी प्रथाएं थी भारत में जो कि रूढ़िवादी बातों पर टिकी हुई थी, जिनका उपयोग करके समाज के एक वंचित वर्ग को शोषित किया जा रहा था। तो ऐसी प्रथाओं का उन्मूलन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया था ताकि समाज में समानता लाई जा सके, ताकि समाज का विकास किया जा सके। तो इसीलिए क्या किया गया, बहुत सारे सामाजिक तथा धार्मिक सुधार आंदोलन किए गए। ठीक है, इसके लिए बहुत सारे समाज सुधारक आगे आए जिन्होंने अलग-अलग आंदोलनों की शुरुआत की। तो वही पढ़ते हैं। सबसे पहले तो जान लेते हैं समाज सुधार के प्रमुख कारण क्या थे, ऐसा क्या हो गया था कि समाज सुधार आंदोलन करने की ज़रूरत पड़ी। तो आखिर ऐसे क्या कारण थे, तो आइए पहले कारण जानते हैं। तो 19वीं शताब्दी में भारत में बहुत सारी सामाजिक कुरीतियाँ फैली हुई थी, मतलब कि ऐसी प्रथाएं फैली हुई थी जो कि एक वर्ग को काफ़ी बड़े स्तर पर शोषित कर रही थी। ठीक है, एक वर्ग का शोषण कर रही थी। ऐसी जो प्रथाएं थी वो बहुत बड़े लेवल पर भारत में फैल चुकी थी, जैसे सती प्रथा, बाल विवाह, जाति प्रथा, विधवा विवाह पर प्रतिबंध। ये कुछ ऐसी प्रथाएं थी जो कि मुख्य रूप से महिलाओं का शोषण करती थी। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी प्रथाएं थी जो कि दलित वर्ग के लोगों को भी निम्न श्रेणी में डालती थी, जिसकी वजह से दलित वर्ग के जो लोग थे उनका हमेशा उनके साथ छुआछूत तथा अस्पृश्यता का व्यवहार किया जाता था, ठीक है। उनको अस्पृश्य माना जाता था तथा उनके साथ बहुत बड़े बुरे तरीके से उनके साथ भेदभाव किया जाता था। तो ऐसी जो प्रथाएं थी उनकी वजह से क्या होगा था, समाज में अव्यवस्था आ गई थी, ठीक है। इसके अलावा ये जो प्रथाएं थी, इन प्रथाओं के कारण समाज में महिलाओं की स्थिति जो थी वो बहुत ज़्यादा दयनीय हो गई थी। इसके अलावा कुछ ऐसी प्रथाएं थी जो कि दलित वर्ग के लोगों का शोषण करती थी। उन प्रथाओं की वजह से जो दलित समुदाय के लोग थे वो भी काफ़ी कमज़ोर वर्ग की श्रेणी में आ गए थे, ठीक है। उनकी जो दशा थी वो भी काफ़ी दयनीय हो गई थी। इन समस्याओं के समाधान के लिए ही सामाजिक सुधारक सामने आए। उन्होंने क्या किया, अलग-अलग आंदोलनों की शुरुआत की। तो पहला जो कारण था इन आंदोलन का वो था ब्रिटिश शासन का प्रभाव। अंग्रेज़ों के आने से भारत में क्या हुआ, पश्चिमी शिक्षा यानी कि western education and western culture का प्रचार शुरू हुआ। पहले भारत में कुटीर उद्योग में बने हुए वस्तुओं को खरीदा जाता था, उसी का उपयोग किया जाता था। लेकिन जब अंग्रेज़ आए तो उन्होंने क्या किया, अपने देश में बने हुए पश्चिमी तरीके के सामान को बेचना शुरू कर दिया। मतलब कि जो विदेशों में सामान बनता था, मशीनों में सामान बनता था, उसको बेचना अंग्रेज़ों ने शुरू कर दिया भारत में आकर, ठीक है। यानी कि भारत के बाजार पर अपना प्रभुत्व जमा लिया। इसकी वजह से क्या हुआ, इसकी वजह से ये हुआ कि भारत में पश्चिमी शिक्षा तथा संस्कृति का प्रसार हो गया, जिससे लोगों में समाज सुधार के प्रति जागरूकता बढ़ी। अब लोगों को लगा कि समाज में सुधार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब लोगों ने महसूस किया कि समाज में सुधार जब तक नहीं होगा तब तक उनको आज़ादी भी नहीं मिल सकती, क्योंकि भारत के जो लोग हैं सबसे पहले उनकी दशा सुधारनी होगी, सबसे पहले उनकी दशा में सुधार लाना होगा, तभी भारत का सुधार हो पाएगा। तो लोगों ने महसूस किया, तो कहीं ना कहीं ब्रिटिश शासन का भी प्रभाव था इन आंदोलनों के पीछे। दूसरा था पश्चिमी शिक्षा का, का प्रसार। पश्चिमी शिक्षा ने लोगों को आधुनिक विज्ञान, तर्क तथा मानव अधिकारों के बारे में जानकारी दी, जिससे समाज सुधार की आवश्यकता महसूस हुई। तीसरा है धार्मिक अंधविश्वास तथा अज्ञानता। उस टाइम पर समाज में धार्मिक अंधविश्वास तथा अज्ञानता बहुत बड़े स्तर पर व्याप्त थी, जिसने समाज को पीछे धकेल दिया था, ठीक है। तो ये कुछ कारण थे जिनकी वजह से समाज सुधार आंदोलन, धार्मिक सुधार आंदोलन करने की ज़रूरत पड़ी। तो ये कारण भी आपको पता होने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है प्रमुख समाज सुधार आंदोलन क्या-क्या थे। तो प्रमुख सुधार आंदोलन जो थे, प्रमुख समाज सुधार आंदोलन जो थे, उसमें क्या किया गया था, अलग-अलग सुधार करने के लिए अलग अलग समाज की स्थापना की गई। जैसे ब्रह्म समाज की स्थापना हुई, आर्य समाज की स्थापना हुई, प्रार्थना समाज की स्थापना हुई। ठीक है तो अलग अलग समाज की स्थापना की गई समाज में सुधार लाने के लिए। अगर हम बात करें ब्रह्म समाज तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राममोहन राय ने 1828 में की थी। इसका उद्देश्य था हिंदू धर्म के अनुष्ठान तथा अंधविश्वासों को समाप्त करना, क्योंकि उस टाइम पर हिंदू धर्म में बहुत ज़्यादा अंधविश्वास बढ़ गया था। तो इसका उद्देश्य क्या था? हिंदू धर्म में जो अंधविश्वास बढ़ा था उसको समाप्त करना। ब्रह्म समाज के जो अनुयायी थे उन्होंने सती प्रथा का विरोध किया, महिलाओं के अधिकारों की रक्षा के लिए आंदोलन चलाए। ठीक है, उनके प्रयासों से अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को कानूनी रूप से प्रतिबंधित कर दिया गया। मतलब कि अब कानून बना दिया गया कि जो भी व्यक्ति सती प्रथा को फॉलो करेगा, सती प्रथा को समाज में फैलाएगा या इसको बढ़ावा देगा, ऐसे व्यक्ति को कानूनी रूप से सज़ा दी जाएगी। तो ये प्रावधान सबसे पहले कब बना था? अठारह सौ उनतीस में बना था। इसके बाद लोगों को काफ़ी डर बैठ गया सती प्रथा के विरुद्ध और काफ़ी कम हो गया सती प्रथा का प्रचलन अठारह सौ उनतीस के बाद, क्योंकि कानूनी रूप से इसको प्रतिबंधित कर दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट है आर्य समाज। आर्य समाज की बात करें तो इसकी स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। कब? अठारह सौ पचहत्तर में। उन्होंने वेदों की शिक्षा को फिर से स्थापित करने के लिए प्रयास किया, इस पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि वेदों की शिक्षा को फिर से स्थापित किया जाना चाहिए, क्योंकि वेदों की जो शिक्षा है वो हमारे समाज के विकास में मदद करेगी। ठीक है, इसके अलावा उन्होंने मूर्ति पूजा, जाति प्रथा तथा बाल विवाह का विरोध किया। आर्य समाज जो था ये क्या करता था? शिक्षा के प्रसार, महिला के अधिकारों तथा स्वावलंबन पर जोर देता था। ठीक है, थर्ड है रामकृष्ण मिशन। अगर हम बात करें रामकृष्ण मिशन की तो इसकी जो शुरुआत थी या इसकी जो स्थापना थी वो स्वामी विवेकानंद ने की थी अपने गुरु रामकृष्ण परमहंस के विचारों को फैलाने के लिए। ठीक है, स्वामी विवेकानंद के जो गुरु थे वो थे रामकृष्ण परमहंस। उनके विचारों को फैलाने के लिए ही स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। कब? अठारह सौ सत्तानवे में। ठीक है, स्वामी विवेकानंद मानते थे कि धर्म का उद्देश्य है मानवता की सेवा करना, टू सर्व ह्यूमैनिटी। इसके लिए उन्होंने कहा कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम समाज में सकारात्मक परिवर्तन लाने का प्रयास करें। ठीक है, रामकृष्ण मिशन ने शिक्षा, स्वास्थ्य तथा आपातकालीन सेवाओं के माध्यम से समाज में सकारात्मक बदलाव लाने का कार्य किया। ठीक है, नेक्स्ट है प्रार्थना समाज। प्रार्थना समाज की अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना महाराष्ट्र में हुई थी अठारह सौ सतासठ में। ठीक है, इसके जो संस्थापक थे वो थे महादेव गोविंद रानाडे तथा रामकृष्ण गोपाल भंडारकर। तो ये दो प्रमुख व्यक्ति थे जो कि इसके संस्थापक थे। इस समाज का उद्देश्य था हिंदू धर्म में सुधार करना, जाति प्रथा, बाल विवाह, विधवा पुनर्विवाह जैसे मुद्दों पर काम करना। ठीक है, तो ये उद्देश्य था इस समाज का। इसने समाज में क्या किया? हिंदू धर्म में सुधार करने का प्रयास किया, जाति प्रथा तथा बाल विवाह जैसी जो कुप्रथा थी उनको हटाने का, उनका उन्मूलन करने का प्रयास किया। इसके अलावा विधवा पुनर्विवाह जैसे जो मुद्दे थे उन पर काम किया इसने। तो इसीलिए प्रार्थना समाज जो था वो भी उस टाइम पर काफ़ी एक्टिवली, काफ़ी सजग होकर अपना काम कर रहा था समाज में परिवर्तन लाने के लिए, सुधार लाने के लिए। तो जब आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन आएगा प्रमुख समाज सुधार आंदोलन के नाम बताओ, तो उसमें आप ये बता सकते हैं कि कुछ समाज बनाए गए, कुछ समाज की स्थापना की गई, जैसे ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज, इन सब के नाम आप बता सकते हैं एंड ये बता सकते हैं कि इनकी स्थापना किसने की एंड इनकी स्थापना क्यों की गई थी, समाज में सुधार लाने के लिए। ठीक है, आइए अब जानते हैं धार्मिक सुधार आंदोलन। अगर हम बात करें धार्मिक सुधार आंदोलन की तो धर्म में सुधार लाने के लिए भी काफ़ी आंदोलन किए गए। तो एग्जाम्पल के लिए पहला था इस्लामी सुधार आंदोलन, जिसकी शुरुआत सैयद अहमद खान ने की थी। उन्होंने अठारह में अलीगढ़ में मुहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की, जिसका उद्देश्य था मुस्लिम समाज में शिक्षा का प्रसार करना। ठीक है, सैयद अहमद खान जो थे उन्होंने तर्क तथा विज्ञान पर आधारित विचारों का समर्थन किया। अब दूसरा जो आंदोलन था धर्म सुधार आंदोलन, वो था सिख सुधार आंदोलन। सिख सुधार आंदोलन जो था इसमें क्या प्रयास किया गया, सिख समुदाय में सुधार करने का प्रयास किया गया। ठीक है, क्योंकि उस टाइम पर सिख समुदाय में भी कुछ कमियां आ गई थी जिनको सुधार करने का प्रयास किया गया। खालसा पंथ के माध्यम से सिख समाज में फैली कुरीतियों का विरोध किया गया तथा इसको सुधार करने का प्रयास किया गया। गुरुद्वारों में सुधार किए गए, सिखों के धार्मिक स्थल तथा रीति रिवाजों में भी सुधार किया गया। अकाली आंदोलन की शुरुआत की गई। ठीक है, तो ये आप लिख सकते हैं धर्म सुधार आंदोलन आंदोलन में। ठीक है, नेक्स्ट है सुधार आंदोलन का प्रभाव। ये जितने भी सुधार आंदोलन थे इनका क्या प्रभाव पड़ा, तो 19वीं शताब्दी के ये जो सुधार आंदोलन थे इनका भारतीय समाज पर बहुत ही ज़्यादा गहरा प्रभाव पड़ा।
तो पहला था सामाजिक सुधार। ये जो सुधार आंदोलन थे, इनसे क्या हुआ, समाज में सुधार आया। समाज की जो कुप्रथाएं थी, जो कुरीतियाँ थी, जैसे सती प्रथा, बाल विवाह, जाति प्रथा, इन सब कुरीतियों का धीरे धीरे अंत हुआ। महिलाओं की स्थिति में भी सुधार होना शुरू हुआ तथा शिक्षा का प्रसार बढ़ा। तो पहला प्रभाव तो ये हो जाएगा। दूसरा प्रभाव था धार्मिक जागरूकता। ये जो धार्मिक सुधार आंदोलन थे, धर्म सुधार आंदोलन थे, इससे क्या हुआ, लोगों को धर्म के वास्तविक सिद्धांतों की जानकारी मिली। लोग अंधविश्वास से अब मुक्त होने लग गए। अब लोगों को ये रियलाइज़ हुआ कि कौन सी ऐसी बातें हैं जो कि अंधविश्वास भरी है एंड कौन सी ऐसी बात है जो कि रियलिटी बेस्ड है। अब लोगों ने लॉजिक के बारे में भी सोचना शुरू किया। लोगों ने डिसाइड किया कि वो आंख बंद कर कर हर चीज़ पर विश्वास नहीं करेंगे। अंधविश्वास का भी काफ़ी हद तक अंत हुआ। ठीक है, तो ये थी धार्मिक जागरूकता। ये किसके फलस्वरूप आई थी? ये सामाजिक तथा धार्मिक सुधार आंदोलनों के फलस्वरूप ही धार्मिक जागरूकता समाज में आई। ठीक है, नेक्स्ट है राष्ट्रीय चेतना का विकास। इन आंदोलनों ने भारतीय समाज में एकता तथा राष्ट्रीयता की भावना को जागरूक किया। ठीक है, अब लोग जो थे उनके मन में भी विचार आया कि उनको एकता के साथ मिलजुल कर रहना है, एकजुट होकर रहना है। राष्ट्रवाद तथा राष्ट्रीयता की जो भावना थी, नेशनलिज्म की जो फीलिंग थी, वो लोगों के मन में और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गई। ठीक है, जिसने मदद की आगे आने वाले स्वतंत्रता संग्राम आंदोलन में। ठीक है, नेक्स्ट एंड लास्ट है शिक्षा का प्रसार। ये जो समाज सुधार आंदोलन हुए थे, इससे एक फ़ायदा ये हुआ कि पश्चिमी शिक्षा तथा आधुनिक विचारधाराओं का प्रसार हुआ, जिससे समाज में सुधार की प्रक्रिया को गति मिली।